अस्सलामुअलैकुम स्टूडेंट्स, welcome back to Apna teacher dot com. आज हम बात करने जा रहे हैं Law of demand पे। जैसा कि लास्ट video में हमने डिस्कस करा था need versus want versus demand के कॉन्सेप्ट को, और थोड़ा सा उस video को रिकॉल करते हैं तो Demand क्या थी कि जब भी किसी इंसान की एबिलिटी टू परचेज हो जाएगा, मतलब कि वो खुद एबल हो जाएगा, उसकी इनकम इतनी हो जाएगी कि वो अपनी नीड और वांट को कन्वर्ट कर सकता है ख़रीदने के लिए, तो फिर वो चीज़ बन जाएगी आपकी Demand. मतलब when a person is able to purchase anything then वो क्या हो जाएगी, आपकी Demand हो जाएगी। तो हमने डिस्कस करा था कि उस Demand के ऊपर एक पूरा लॉ है Economics में, और वो लॉ है Law of demand. और आज हम इसी को डिस्कस कर रहे हैं कि Law of demand क्या कह रहा है। तो इसकी स्टेटमेंट लिखी हुई है बोर्ड पे, इस स्टेटमेंट को पढ़ते हैं कि ये क्या कह रहा है। When a price of good increases, ये कह रहा है कि जब गुड्स की प्राइस इंक्रीज होगी, मतलब बढ़ेगी, when a price of goods increases other things remain constant. तो इस अदर थिंग्स रिमेन कांस्टेंट का मतलब क्या है, इसको हम थोड़ा सा आगे पढ़ते हैं, इसको डिस्कस करते हैं कि ये क्या कह रहा है other thing remain constant. Its quantity demand contracts. यहाँ पर ये बात समझने की है कि यहाँ पर सिर्फ Demand नहीं लिखा हुआ, क्वांटिटी Demand लिखा हुआ है। तो सिर्फ Demand और क्वांटिटी Demand में क्या फ़र्क होता है, इसको डिस्कस करते हैं। और कॉन्ट्रैक्ट्स, कॉन्ट्रैक्ट्स मतलब क्या होता है, डिक्रीज हो जाना, मतलब कम हो जाना। तो यहाँ तक कि ये लॉ क्या कह रहा है कि जब जब प्राइस में इजाफा होगा, जब जब किसी भी चीज़ की कीमत में इजाफा होगा, तो उसकी Demand क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, मगर बाकी चीज़ें कांस्टेंट होनी चाहिए। Other things remain constant. Other thing remains constant क्या है, यहाँ पर मैंने कुछ चीज़ें लिखी हैं, consumer income, price of related goods, taste and preferences, seasonal effects. मतलब कि ये बात कह रहा है कि सिर्फ और सिर्फ कीमत के बढ़ने से या कम होने से Demand में तब्दीली नहीं आती, इसके अलावा बहुत सारे अफेक्ट्स हैं। मतलब कि अगर मेरी इनकम, मेरी जो आमदनी है वो अगर इंक्रीज़ होती है या डिक्रीज़ होती है, तब भी मैं Demand को वेरी कर सकता हूँ, या तो इंक्रीज़ कर दूंगा या डिक्रीज़ कर दूंगा। मतलब कि अगर मेरी इनकम तब्दील हो जाती है, मतलब मैं फ़र्ज़ करें कि हफ्ते में हज़ार रुपये कमाता हूँ और अब वो टू थाउजेंड पे चली गई, तो मेरी Demand बढ़ जाएगी, मेरे पास अब एबिलिटी हो जाएगी कि मैं ज़्यादा चीज़, ज़्यादा क्वांटिटी में कोई चीज़ ख़रीद सकता हूँ। मगर मगर कि ये क्या कह रहा है, अदर थिंग्स रिमेन कांस्टेंट। बोल रहा है कि अगर ऐसी कोई चीज़ में तुम्हारी चेंज आएगी, जैसे अगर तुम्हारी कोई इनकम में तब्दीली आ जाती है, तो ये चीज़ इस लॉ के हिसाब से क्या है, कांस्टेंट है। मतलब ये इन सब चीज़ों में हम अज्यूम कर रहे हैं कि ये सारी चीज़ें क्या हैं आपकी, अनचेंज्ड है, कांस्टेंट है। ये चारों चीज़ें आपकी क्या है, अनचेंज्ड है।
ऐसे वो फैक्टर प्राइस के अलावा जो Demand पे तब्दीली करते हैं, Demand पे चेंज लाते हैं, वो सारे यहाँ पर हम अज्यूम कर रहे हैं, तसव्वुर कर रहे हैं कि वो क्या है, यहाँ पर कांस्टेंट है, अनचेंज्ड है, उन सब में कोई तब्दीली नहीं आ रही। इस लॉ को आप दोबारा पढ़ते हैं, when a price of a good increases other things remain constant, its quantity demand contracts. मतलब कि एक सिंपल सी बात है कि जब जब किसी भी चीज़ की प्राइस बढ़ती जाएगी उसकी Demand क्या होगी, Demand उसकी कम होती जाएगी। जैसे कि फ़र्ज़ करें कि पेट्रोल की एग्जांपल लेते हैं, पेट्रोल पहले एक लीटर सौ रुपये में आता था, जब उसकी प्राइस बढ़ गई वन फिफ्टी आ गई, तो फिर उसकी Demand को लोग कम कम यूज़ करेंगे उस पेट्रोल को। क्यों? क्योंकि उनके पास इतने पैसे नहीं है कि वो अपने डेढ़ सौ रुपये या जितना भी तब्दीली आई है उसको सब पैसा उसमें कन्वर्ट कर दें, मतलब कि उस पेट्रोल के ख़रीदने पे लगा दें। इसलिए उसकी Demand को वो क्या करेंगे, कम कर देंगे, उसके यूज़ को क्या कर देंगे, कम कर देंगे। ये एक सिंपल सा इफेक्ट है जो हम कॉमन लाइफ पे इसको बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं। इसी तरीके से इस लॉ में क्या कह रहा है, when a price of a good decreases, जब जब गुड्स की प्राइस डिक्रीज होगी उसकी क्वांटिटी Demand एक्सटेंड हो जाएगी, मतलब इंक्रीज हो जाएगी, बढ़ जाएगी। तो इस लॉ के हिसाब से हमने क्या समझा कि जो भी रिलेशनशिप होगा Demand का विद रिस्पेक्ट टू प्राइस, वो क्या होगा relationship, relationship of demand versus relationship हमने समझा कि क्या होगा प्राइस का Demand से हमेशा क्या होगा, इनवर्स रिलेशन होगा। इनवर्स रिलेशन मतलब उल्टा रिलेशन होगा, नेगेटिव रिलेशन होगा। जब जब प्राइस इंक्रीज होगी क्वांटिटी आपकी डिक्रीज हो जाएगी, प्राइस बढ़ेगी क्वांटिटी डिक्रीज हो जाएगी, प्राइस कम होगी क्वांटिटी इंक्रीज हो जाएगी। तो हमने क्या समझा इस लॉ से कि Demand का प्राइस से ताल्लुक हमेशा उल्टा होगा, नेगेटिव इंपैक्ट होगा। इसकी कुछ एक्सेप्शंस है। एक्सेप्शंस ऐसे कि कुछ चीज़ों की प्राइस अगर बढ़ती भी है तब भी हम उसकी Demand में कमी नहीं करते। जैसे कि बहुत ज़रूरी होती है हमारी कुछ मेडिसिन होती हैं, जैसे कि अगर कोई शुगर का पेशेंट है उसकी इंसुलिन लगती है, तो अगर इंसुलिन की प्राइस बढ़ेगी तब भी उसके लिए ज़िंदगी की सर्वाइव करने के लिए इंसुलिन बहुत ज़रूरी है। तो अगर उसकी प्राइस बढ़ भी जाती है तो वो उसकी Demand में कमी नहीं करेगा। तो इसलिए इसकी कुछ चीज़ें एक्सेप्शन है। और इस, इसी तरह की कुछ रिलीजियस आइटम होते हैं, जैसे ईद का त्यौहार आता है, ईद के त्यौहार में क्या होता है कि बहुत सारी चीज़ों की प्राइस बढ़ती रहती है, बढ़ती रहती है, मगर वो हमारा एक रिलीजियस अफेयर है, रिलीजियस इवेंट है, तो हम क्या करते हैं कि उसकी Demand को फिर भी बढ़ाते रहते हैं। तो ये कुछ एक्सेप्शंस है लॉ की, जिसमें हम जिसमें ये प्राइस, जिसमें ये जो हमारा लॉ है ये थोड़ा सा काम नहीं करता, मतलब एक्सेप्ट इस केसेस के अलावा की बात कर रहा है। उसके बाद हम इसको एक ग्राफ से समझते हैं कि demand curve होता है हमारा, उससे समझते हैं कि ये Law of demand क्या कह रहा है इस demand curve को देखते हुए। तो जब जब हमारी प्राइस दस रुपये थी हमारी प्राइस, तो हमारी क्वांटिटी Demand कितनी थी, सौ। जब हमारी प्राइस कम हुई, मतलब डिक्रीज हुई, प्राइस नीचे की तरफ आ रही है, दस से आठ रुपये में आ गए, तो क्वांटिटी Demand कितनी हो गई, वन फिफ्टी, मतलब ये बढ़ गया।
इसी तरीके से जब हमारी प्राइस और कम हुई तो क्वांटिटी डिमांड और इंक्रीज हो रहा है, और जब और कम हुई तो क्वांटिटी डिमांड आपका इंक्रीज हो रहा है। तो इससे हमने देखा जिस जिस तरीके से प्राइस हमारी कम होती जा रही है, डिमांड हमारी इंक्रीज होती जा रही है, बढ़ती जा रही है। इसको हम ग्राफ में अगर प्लॉट करते हैं तो जब हमारी प्राइस टेन थी तो क्वांटिटी डिमांड हंड्रेड था, तो मैंने यहाँ पर पॉइंट लगा दिया। इसी तरीके से जब प्राइस एट थी क्वांटिटी डिमांड वन फिफ्टी था, यहाँ पर मैंने पॉइंट लगा दिया। इसी तरीके से जब फाइव था तो ये टू हंड्रेड था, और जब थ्री था तो वो टू फिफ्टी था। हमने क्या देखा कि ये जो demand curve है ये इसका क्या है, नीचे की तरफ जा रहा है, मतलब डाउनवर्ड स्लोपिंग पे जा रहा है, नेगेटिव स्लोपिंग पे जा रहा है, डाउनवर्ड स्लोपिंग पे जा रहा है इसका demand curve या नेगेटिव स्लोपिंग पे जा रहा है, जो इस बात को बता रहा है कि जो डिमांड का ताल्लुक है प्राइस से वो क्या है, इन्वर्स है, नेगेटिव है। हमने क्या देखा कि डिमांड का प्राइस से क्या ताल्लुक था, नेगेटिव ताल्लुक था। और क्या देखा कि अगर कंज्यूमर्स की इनकम बढ़ती है, प्राइस ऑफ रिलेटेड गुड्स की इनकम बढ़ती है या कम होती है, टेस्ट एंड प्रेफरेंसेस और सीजनल अफेक्ट। अब प्राइस ऑफ रिलेटेड गुड्स को हम इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे कि रिलेटेड गुड्स क्या होते हैं। इसमें दो कॉन्सेप्ट्स आते हैं, एक आपके सब्सटीट्यूट गुड्स के कॉन्सेप्ट आ जाते हैं, एक आपके कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स के आ जाते हैं। और सीजनल इफेक्ट को भी मैंने आपको थोड़ा सा डिस्क्राइब कर देता हूँ अभी, उसके बाद इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में हम इसको और डिस्कस करेंगे। सीजनल इफेक्ट जैसे मैं एग्जांपल देता हूँ विंटर के सीज़न की, जब सर्दियों में हम हमारी जो डिमांड होती है गर्म कपड़ों की वो ज़्यादा हो जाती है, हालांकि उसकी प्राइस भी ज़्यादा ही होती है। तो ये सब चीज़ें जब हम इस लॉ को पढ़ रहे थे तो हमने क्या बोला कि ये सारी चीज़ें अनचेंज्ड हैं, कांस्टेंट हैं। तो हमने इस वीडियो में डिस्कस करा कि Law of demand क्या कह रहा है, प्राइस के बढ़ने से डिमांड कम हो रही है, प्राइस के कम होने से डिमांड बढ़ रही है। ये सारे factors other thing remain constant, मतलब ये सारे फैक्टर आपके क्या होंगे, अनचेंज होंगे। उसके बाद हमने देखा कि कुछ एक्सेप्शंस हैं इस लॉ की, वो हमने डिस्कस करी कि ड्रग्स एंड मेडिसिन हो गई, जैसे आपके कुछ बहुत ज़रूरी मेडिसिन होती हैं वो अगर बढ़ भी जाती हैं उसकी प्राइसेस तो आप उसको डिमांड को कम नहीं करते, आप उसको फिर भी ख़रीदते हो। इसी तरीके से फिर हमने देखा कि इस डिमांड को ग्राफ में किस तरीके से प्लॉट करेंगे। हमने देखा कि एक्स एक्सिस पे आपकी क्वांटिटी आ गई, वाई एक्सिस पे आपकी प्राइस आ गई। जिस जिस तरीके से प्राइस बढ़ रही थी आपकी क्वांटिटी डिमांड कम हो रही थी, और यहाँ पर हमने देखा कि प्राइसेस कम हो रही है, क्वांटिटी डिमांड इंक्रीज हो रही है, बढ़ रही है। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं नए कॉन्सेप्ट से, वो होगा डिटर्मिनेंट ऑफ डिमांड, मतलब ऐसे कौन कौन से प्राइस के अलावा फैक्टर्स हैं जो डिमांड को इंक्रीज करते हैं या डिक्रीज करते हैं। तब तक कि अपना बहुत ख्याल रखिएगा। Thank you so much.